जय हिंद दोस्तों, इस टॉपिक में हम लोग सीखेंगे टू वे स्विच क्या होता है, इसकी पहचान क्या होती है, कहाँ पर इसे उपयोग किया जाता है और इसका connection कैसे करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जब हमें एक बल्ब को या किसी भी उपकरण को दो या दो से अधिक स्थानों से ऑपरेट करना होता है तो हम टू वे स्विच का उपयोग करते हैं। वैसे तो सबसे ज़्यादा टू वे स्विच का उपयोग सीढ़ियों में किया जाता है। इसके लिए एक स्विच हम जहां से सीढ़ियां स्टार्ट होती हैं वहां लगा देते हैं और एक दूसरा स्विच जहां से सीढ़ियां समाप्त होती हैं वहां लगा देते हैं और इन दोनों स्विच का connection सीढ़ियों पर लगे एक बल्ब से कर देते हैं। जब हम सीढ़ियों पर नीचे से ऊपर जाते हैं तो नीचे वाले स्विच से बल्ब को ऑन कर लेते हैं और ऊपर पहुंचते ही ऊपर वाले स्विच से उस बल्ब को ऑफ कर देते हैं। वैसे ही जब ऊपर से नीचे की ओर आते हैं तो ऊपर वाले स्विच से बल्ब को ऑन कर लेते हैं और नीचे पहुंचकर नीचे वाले स्विच से बल्ब को ऑफ कर देते हैं। अब बात आती है टू वे स्विच की पहचान क्या होती है। स्विच चाहे जिस भी कंपनी का हो और उसकी बनावट चाहे जैसी भी हो, जो साधारण स्विच होते हैं उनमें connection के लिए ये दो पॉइंट रहते हैं, लेकिन जो टू वे स्विच होगा उसमें connection के लिए ये तीन पॉइंट दिए रहेंगे। बस यही टू वे स्विच की पहचान है। अब बात आती है इन टू वे स्विच का बल्ब के साथ connection कैसे किया जाता है। इसको सीखने के लिए हमने ये एक बल्ब, एक होल्डर, ये दो टू वे स्विच और ये कुछ वायर लिया हूँ। अब देखते हैं इनको कैसे जोड़ना है। वैसे इन सब का connection पाँच छः तरह से किया जा सकता है, लेकिन हम यहाँ पर सिर्फ दो तरह से connection करना सीखेंगे जो कि सबसे आसान तरीके हैं। अब ये दोनों स्विच में ये जो तीन पॉइंट दिख रहे हैं, इन दोनों स्विच में ऊपर वाले पॉइंट को ऊपर वाले पॉइंट और नीचे वाले पॉइंट्स को नीचे वाले पॉइंट से एक दूसरे स्विच की लूपिंग कर देंगे। अब जो बीच वाले पॉइंट्स हैं इसमें किसी भी एक स्विच के एक पॉइंट को होल्डर के एक पॉइंट से जोड़ देंगे। ज़रूरी नहीं कि इसी पॉइंट को होल्डर से जोड़ना है, अगर आप चाहें तो इस दूसरे स्विच के पॉइंट को जोड़ सकते हैं। अब ये जो एक पॉइंट बचा है इसको हमें मेन लाइन के फेज से जोड़ना है और मेन लाइन के न्यूट्रल को होल्डर के इस दूसरे पॉइंट से जोड़ देना है।
बस अब हमारे टू वे स्विच की वायरिंग हो गई। अब हम इसको ऑपरेट करके देख लेते हैं। ये देखो, इस स्विच से बल्ब को ऑन किया तो इस दूसरे स्विच से ऑफ कर दिया, या फिर इस वाले स्विच से ऑन किया तो इस वाले स्विच से ऑफ कर दिया। दूसरे तरीके में भी हमें कुछ खास नहीं करना है। पहले में जैसे मैंने ऊपर ऊपर नीचे नीचे की लूपिंग किया था, लेकिन इस तरीके में हम क्रॉस लूपिंग करके कनेक्शन कर सकते हैं। मतलब इस स्विच के ऊपर वाले की लूपिंग इस दूसरे स्विच के नीचे वाले पॉइंट से लूपिंग कर देंगे, फिर इस नीचे वाले पॉइंट्स की लूपिंग इस दूसरे स्विच के ऊपर वाले पॉइंट से कर देंगे। बस है ना दोनों आसान तरीके। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए।